हेलो गाइस, wealth express में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस आज सैटरडे का दिन है, तो आज मैं आपके लिए तीन multibagger stock लेके आया हूँ जो आने वाले तीन से बारह महीने आप अगर अपने portfolio में लेके रखते हो तो वो stock में बहुत अच्छी रैली आ सकती है। वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे और ऐसे stock ढूंढने का ट्राई करेंगे जहाँ पे लो रिस्क हो, हाई रिवॉर्ड सेटअप बनता हो। तो गाइस वीडियो आप पूरा देखना। तो गाइस कल फ्राइडे को अपने दो बड़े अनाउंसमेंट किए थे। पहला अनाउंसमेंट था कि अपना stock market का कोर्स जो अगस्त में आ रहा है उसका लॉन्चिंग कर दिया है। तो अगर आपको ऑप्टिंग करना है तो ये कोर्स में आपको सब कुछ सीखने को मिलेगा, ए से लेके जेड तक आप सब कुछ, यानी कि अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हो, फुल टाइम ट्रेडर हो, जो भी हो, सब कुछ स्ट्रेटेजी भी मिलेगी और बहुत डीपली नॉलेज मिलेगा, यानी कि टेक्निकल लेवल, कैंडल स्टिक पैटर्न कैसे पहचानते हो, कौन से कैंडल स्टिक पैटर्न कहाँ पे यूज़ करते हैं, stock का टॉप और बॉटम कैसे फाइंड करते हैं, मतलब सब कुछ आपको यहाँ पे सीखने को मिलेगा। ऑप्शन में भी आपको यहाँ पे ऑप्शन प्रॉपर हेजिंग कैसे करते हैं वो सब आपको इस stock market कोर्स में सीखने को मिलेगा। तो अगर आपको ऑप्टिंग करना है तो बहुत नॉमिनल चार्ज में आपको यहाँ पे लिंक मिल जाएगी। लिंक कहाँ पे मिलेगी? Telegram और Twitter पे। तो आपको सबसे पहले काम करना है, डिस्क्रिप्शन में जाना है, Telegram चैनल ज्वाइन करके रखना है। उसके बाद अपने रात को नौ बजे जो एज यूजुअल अपने हर फ्राइडे को एक स्ट्रेटेजी का वीडियो डालते हैं, super trend plus Bollinger band के हिसाब से एक बहुत बढ़िया स्विंग trading स्ट्रेटेजी बनती है, वो भी आपको स्कैनर के साथ मिल जाएगा। स्कैनर भी इसका वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो कल का फ्राइडे का अनाउंसमेंट था वो मैंने आपको बता दिया। अभी अपने चलेंगे तीन stock, जिसमें पहले stock का नाम रहेगा ऑटो एक्सेल। ऑटो एक्सेल यानी कि ऑटोमोटिव, ऑटोमोटिव एक्सेल, जो ऑटो एंसिलरी कंपैरिजन करोगे तो stock में आता है ऑटो एंसिलरी। तो सबसे बढ़िया मेन इसका रीज़न क्या है बाय करने का, टेक्निकल लेवल के तो हिसाब से आपको यहाँ पे आ रहा है ऑटो एक्सेल, लेकिन आपको मैं फंडामेंटल भी इसका थोड़ा सा झलक दिखाऊंगा तो आपको पता चलेगा कि सबसे बेस्ट उसके पीयर कंपैरिजन में सबसे लो पीई पे और हायर वैल्यू यानी कि अंडर वैल्यू stock है। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो ऑटो एक्सेल stock का नाम है। वीकली चार्ट के ऊपर अपने एनालिसिस करेंगे तो यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो stock क्या कर रहा था, यहाँ से रिजेक्शन ले रहा था, ये उसका क्या हो गया, टॉप हो गया। उसके बाद stock में गिरावट आ रही थी, देखो लोअर लोज लोअर हाइज, फिर लोअर लोज लोअर हाइज। लेकिन अभी यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो stock क्या कर रहा है, उसका जो भी डाउन ट्रेंड लाइन आ रहा था, ये डाउन ट्रेंड लाइन अपने ड्रॉ करके ही रखा है, वहां तक stock पहुंचा है। और नीचे से भी देखोगे तो अप ट्रेंड लाइन, यानी कि आप इसको बोल सकते हो सिमेट्रिकल ट्रायंगल का ब्रेकआउट आ सकता है। अभी तक आया नहीं है, लेकिन आपको ध्यान में रखना है, पॉसिबल है आने वाले वीक में आ सकता है। तो ये आपकी वॉच लिस्ट में लगा के रखना है। आपको कोई भी stock फोमो में आके सीधा बाय नहीं करना, अगर सही लेवल आता है तब भी बाय करना है। stock भले दो पाँच परसेंट महंगा मिले, लेकिन कंफर्मेशन आना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो stock का इक्कीस सौ तीस, इक्कीस सौ इकतीस में ऊपर जाता था, लेकिन क्लोज बार बार नीचे दे रहा है पिछले तीन वीक से। आज भी ये वीक में भी देखोगे तो 2128 के आसपास क्लोज दिया है। तो कुछ तो गड़बड़ है stock में कि ऊपर वो सस्टेन नहीं कर पा रहा है। पहला रीजन हो गया, अगर यहाँ से समझो कि ब्रेकआउट देता है नेक्स्ट वीक तो बहुत तगड़ी रैली ऊपर की साइड आ सकती है और अपने इसको स्टॉप लॉस बना देंगे। क्लियर हो गया? तो अभी सी एम पी इक्कीस सौ अट्ठाईस के आसपास आपको stock में कुछ नहीं करना। इक्कीस सौ अस्सी के ऊपर आने वाले वीक में जाता है तो आपको पोजीशन बनाना है। छब्बीस सौ चालीस का लेवल ऊपर की साइड stock दिखा सकता है तीन से छः महीने में और नीचे की साइड आपको स्टॉप लॉस लगाना है उन्नीस सौ पचहत्तर का। ये आपका स्टॉप लॉस हो गया। तो रिस्क रिवॉर्ड देखोगे तो मोटा मोटी आपका टेन परसेंट के आसपास रहेगा और रिवॉर्ड आपका उससे भी अच्छा है। तो ये अपना पहला stock हो गया, उसको बाय करने का रीज़न भी मैंने आपको बता दिया। एनालिसिस डेट भी आज यहाँ पे देख सकते हो वीकली चार्ट के ऊपर। ट्रेंड रिवर्सल पॉसिबल है, अभी तक आया नहीं है बेस्ट अंडर अंडर वैल्यू यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है, वो चेंज कर दूंगा। Low PE in auto ancillary तो लो पीई कैसे है तो अभी मैं आपको स्क्रीनर पे लेके चलूँगा और उसके <clears throat> जो भी उसके कंपटीटर है उसका मैं आपको समझाऊंगा। तो यहाँ पे स्क्रीनर पे ज़्यादा टाइम अपने वेस्ट नहीं करेंगे। यहाँ पे देखोगे तो ऑटो एंसिलरी सेक्टर कौन सा है, ऑटो एंसिलरी, उसके सारे stock यहाँ पे आपको दिख रहे हैं। तो उसमें सबसे मेन आप प्राइस पे मत जाओ, प्राइस से कुछ मतलब नहीं है, आपको पीई देखना है। तो पीई सबसे लो किसका है, आप देखोगे तो सबसे लो पीई उन्नीस का पीई है। तो पहला तो हो गया कि पीयर कंपैरिजन में सबसे सस्ता कम है, लो पीई है। और आरओसी देखो, आरओसी ऑलवेज क्या होना चाहिए, पीई से ज़्यादा होना चाहिए, छब्बीस का आरओसी है। तो वॉरेन बफेट खुद बोलते हैं कि जो भी कंपनी का आरओसी ट्वेंटी परसेंट से ऊपर होता है तो वो आपके फिल्टर में पहला चांस देना चाहिए। तो इसका twenty six percent R O C है, तो ये उसके हिसाब से बहुत बढ़िया पीक है, तो आप कंपैरिजन कर सकते हो उसके हिसाब से। और इसके सेल्स भी देखोगे तो ऑल टाइम हाई के आसपास है, यानी सब कुछ ये stock का अच्छा ही है। और प्राइस एक्शन भी अपने को बता रहा है कि stock में बहुत बड़ा ब्रेकआउट आने वाले दिनों में आ सकता है। तो ये अपना पहला stock हो गया ऑटोमोटिव एक्सेल, जो पहला stock. अभी गाइज मैं आपको दूसरा stock बताऊंगा जिसका नाम है ttkprestige. तो गाइज जो भी मैं आपको यहाँ पे वीडियो समझाता हूँ, जो भी चार्ट एनालिसिस करके समझाता हूँ, अगर आपको समझ में आता है और वीडियो के बाद आपको कुछ लगता है कि नहीं आपके वैल्यू कुछ गेन हुआ है आपकी लाइफ में, तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर सकते हो, वीडियो को शेयर भी कर सकते हो और कमेंट करके मोटिवेट भी कर सकते हो गाइज। तो आज के वीडियो का लाइक्स का टारगेट है 150, 150 लाइक्स का टारगेट। तो गाइज इतना प्लीज़ अचीव करा देना, अभी के अभी लाइक का बटन दबाना अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो। ttkprestige में क्या हो सकता है, यहाँ पे देखोगे तो stock का नाम है, वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस कर रहे हैं अपने, हर सैटरडे को वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं और सारे stock आप देखोगे तो बहुत आउट परफॉर्म करते हैं, क्योंकि मैं आपको ऐसे stock देता हूँ जो एकदम लो रिस्क हो, हायर रिवॉर्ड पे हो। तो यहाँ पे भी देखोगे तो वीकली चार्ट में stock क्या कर रहा था, डाउन ट्रेंड में चल रहा था। देखोगे तो lower lower lows lower highs, और यहाँ पे देखोगे तो डाउन ट्रेंड उसका खत्म हो गया। उसके बाद stock क्या कर रहा था, बेस बना रहा था, तो आप इसको कंसोलिडेशन बोल सकते हो। और फाइनली उसने उसके ऊपर ब्रेकआउट दिया, वो भी वॉल्यूम भी देखोगे तो ठीक ठाक वॉल्यूम है।
तो इसका जो भी डाउन ट्रेंड लाइन आ रहा था उसके ऊपर stock ने अच्छे से क्लोज दिया, उसका जो भी सप्लाई जोन था उसके ऊपर भी क्लोज दिया। तो यहाँ पे अपने को डबल कंफर्मेशन मिल चुका है। तो अभी आपको ऐसे stock में वेट नहीं करना चाहिए कि बहुत बड़ी कैंडल बन गई है तो अभी मैं वेट करता हूँ, नीचे आएगा तभी बाय करता हूँ। वो अच्छा सेटअप है, अगर आपको नीचे भी बाय करना है तो भी मिले तो भी आप बाय कर सकते हो। लेकिन अभी भी देखोगे तो 890 के आसपास है, तो अभी आप पोजीशन बना सकते हो। आपका स्टॉप लॉस रहेगा 765 का, यानी कि ये जो डाउन ट्रेंड लाइन आ रही थी यहाँ पे इसने डोजी जैसा कैंडल बनाया था तो उसका लो अपने ले सकते हैं, तो वो आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। ऊपर की साइड 1050 के लेवल तीन महीने में stock दिखा सकता है। और ये जो ऑल टाइम हाई के आसपास मारा था 1150 के लेवल छः महीने में आने वाले stock दिखा सकता है। तो ttkprestige में आपको दो <clears throat> दो टारगेट दिए, तीन महीने में 1050 है, वहाँ पे हाफ बुक कर सकते हो, उसके बाद 1150 है। और ऐसा नहीं बोल रहा कि 1150 के बाद बंद हो जाएगा stock ऊपर जाना, उसके बाद भी अगर ब्रेकआउट चलता है तो और भी अच्छी रैली आ सकती है। यानी कि आपका रिस्क तो लिमिटेड है, रिवॉर्ड को आप अनलिमिटेड कन्वर्ट कर सकते हो। तो ये अपना दूसरा stock हो गया ttkprestige, जो आज अपने 6 जुलाई को एनालिसिस किया। ट्रेंड रिवर्सल सेटअप है, यहाँ पे देखोगे तो स्पेलिंग मिस्टेक यहाँ पे भी थोड़ा सा है, ट्रेंड रिवर्सल विथ वॉल्यूम है, तो वो आपको ध्यान में रखना है। अभी गाइज मैं आपको तीसरा और आखिरी stock बताऊंगा जिसका नाम है cgcl। cgcl यानी कि कैप्री ग्लोबल कैपिटल। तो गाइज आज सैटरडे का दिन है, तो आज को आपको पता होना चाहिए रात को 9 बजे क्या है अपना लाइव सेशन है, तो आपको आना है, मिस मत करना। आपको अभी से इनविटेशन दे रहा हूँ गाइज, सबको आना है और आपके जो भी डाउट्स है वो सब वहाँ पे पूछने का ट्राई करना है, जितना हो सके उतना अपने आंसर देने का ट्राई करूँगा गाइज। तो रात को 9 बजे लाइव सेशन में आना मत भूलना गाइज, मैं आपको अभी से इन्विटेशन दे रहा हूँ। तो cgcl में क्या हो सकता है, जो अपने रेगुलर व्यूअर है तो वो तो आते ही है, लेकिन आज अगर आप पहली बार चैनल पर आए तो आप भी लाइव अटेंड कर सकते हो। 9 बजे अपना लाइव रहता है हर सैटरडे को। cgcl में क्या हो सकता है, एनालिसिस डेट भी है, वीकली चार्ट के ऊपर सिंपल सा एनालिसिस है। अभी आपको देखोगे तो stock कंसोलिडेशन कर रहा है, लेकिन stock में रिस्क रिवॉर्ड बहुत अच्छा है, इसीलिए आप इसमें एंट्री ले सकते हो। तो यहाँ पे ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है और stock का यहाँ पे देखोगे तो ऊपर गया, नीचे आया और यहाँ पे कंसोलिडेशन करके फाइनली इसने ब्रेकआउट दिया। तो ये पूरा सप्लाई जोन हो गया, ब्रेकआउट कैंडल के बाद ये पूरा डिमांड जोन हो गया। तो stock आप देखोगे तो पिछले 2-3 महीने से डिमांड जोन के अंदर ट्रेड कर रहा है, तो बहुत सस्ते में आपको stock मिल रहा है, तो ऐसे stock आपको मिस नहीं करने चाहिए। 211-12 के आसपास से 190 का आपको सिंपल सा स्टॉप लॉस आएगा। समझो कि stock अभी यहाँ से गिरेगा तो भी डिमांड जोन का तो सपोर्ट है ही, लेकिन अगर ज़्यादा गिरता है नीचे की साइड तो उसको ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट मिल जाएगा, और उसके बाद भी गिरेगा और इसके नीचे क्लोज देगा 190 के नीचे, तभी अपने क्लोज करेंगे तो बहुत कम चांस है कि stock नीचे गिरे। अगर गिरता है तो आपका स्टॉप लॉस लेके एग्जिट करना है। क्लियर हो गया। तो 190 का आपका स्टॉप लॉस है। <clears throat> 340 के टारगेट तीन से बारह महीने, तीन से बारह महीने थोड़ा टाइम ले लिया है तो आपको वेट करना पड़ेगा, लेकिन आपको सामने टारगेट भी बहुत अच्छे मिल रहे हैं। तो आपको फिबोनाची यहाँ से यहाँ ड्रॉ करोगे तो 38 परसेंट का रिट्रेसमेंट मिलेगा, वो 340 का प्राइस आ रहा है। तो उसके हिसाब से 340 आ सकता है तीन से बारह महीने में। stock का नाम है cgcl. तो रिस्क रिवॉर्ड आप देख सकते हो, आपका 10 परसेंट का रिस्क है, सामने रिवॉर्ड आपको 50-60 परसेंट का भी रिवॉर्ड मिल सकता है, उससे भी ज़्यादा का। तो गाइज आज की वीडियो में ही मैंने आपको तीन stock बताए, तीनों stock अच्छे हैं, ऑटो एक्सेल है, ttkprestige है और cgcl. लेकिन आपको डिसिप्लिन के साथ ट्रेड करना है। अगर इसमें स्टॉप लॉस होता है तो आपको एग्जिट भी करना पड़ेगा और लेवल प्रॉपरली फॉलो करना है। जैसे कि ऑटो एक्सेल में अभी कॉल एक्टिव नहीं है, 2180 के ऊपर जाएगा तभी आपको कॉल एक्टिव होगा, तो वो आपको ध्यान में रखना है। तो गाइज बस आज की वीडियो में इतना था। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना। और गाइज अभी फिर से बता रहा हूँ, अगर आपको stock market कोर्स लेना है तो ऑप्टिंग कर सकते हो। दो दिन ऑफर चल रही है, उसके बाद मंडे से उसका प्राइस इंक्रीज हो जाएगा, वो आपको ध्यान में रखना है। तो guys thank you, bye bye, take care. अभी सीधा मिलते हैं रात को नौ बजे लाइव सेशन में। Bye bye, take care.